फ्रेंड्स देखिए मैं नहा के आ गई हूँ और आप लोग जानते हो क्या बोलूँ, mummy के बिना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है आज। फ्रेंड्स देखिए मैं यहाँ कपड़ा भिगाई हूँ और नहाने के टाइम साफ करूँगी। यहाँ पलक्षी को सुबह सुबह पढ़ने के लिए लिखने के लिए दी हूँ, टेबल लिखने के लिए दी हूँ। देखिए कैसे जैसे कुछ नहीं जानती ऐसे देख रही है।
Hello friends, good morning friends, कैसे हो? अच्छे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज का वीडियो बढ़िया इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाला है और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर, लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
और बेल बटन है उसको प्रेस कर दीजिएगा, उससे क्या ऑल नोटिफिकेशन से आप लोगों को हमारे जो वीडियो डालेंगे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप लोग हमारे वीडियो नहीं देख सकते। और जो हमारे वीडियो पे पहले से है को बोलो,
जो हमारे वीडियो से
हाँ बोलो बोलो,
जो हमारे वीडियो पे पहले से है थोड़ा लाइक कर देना।
और देख भी लेना। तो चलिए हम आज क्या क्या करते हैं तो वीडियो को पूरा एंजॉय कीजिए। फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। और मैं देखिए मैं नहाई नहीं हूँ अभी तक और पलक्षी को थोड़ा लिखने दी हूँ क्योंकि आज mummy नहीं है तो हमारे दूसरे घर है वहाँ गई है mummy. तो क्या करेंगे कि मुझे ही सब काम करना पड़ेगा। रोटी नहीं मामा रुको ना, हमेशा परेशान करती रहती है। और इसको डांट ही हमेशा पड़ना चाहिए। और क्या करूँगी, सब काम करना पड़ेगा। ब्रेकफास्ट बनाऊंगी और पापा गार्डन में घूम उनका काम करे और इसको देखिए हमेशा डिस्टर्ब करने आ जाती है। और थोड़ा कपड़ा भिगाई हूँ उसको भी साफ करूँगी, उसके बाद आके ब्रेकफास्ट लंच उसको बना लूँगी। mummy शाम तक आ जाएगी क्योंकि उनको मेडिकल जाना था इसीलिए वो गई है। कुछ ब्लड टेस्ट करवाने थे क्योंकि अभी एज में तो हमेशा बीच बीच में थोड़ा ब्लड टेस्ट करना ज़रूरी है ना, इसीलिए mummy गई है। तो हम भी अच्छा नहीं लग रहा है mummy के बिना घर, वो तो हमेशा चहल पहल mummy के बिना आप लोग सब जानते हो mummy mummy होती है, उनके बिना घर बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा हमेशा। देखिए यहाँ पलक्षी क्या करे, क्या करियो पलक्षी?
मैं खा चुकी हूँ और हाथ धो रही हूँ।
हाँ क्या खाई हो?
रोटी और मिक्सचर और दाल।
हाँ मैं नहा के आ गई हूँ। उसके बाद पलक्षी को ब्रेकफास्ट दे, रोटी और दाल था। ए मुंह में गंदी बात है, वो मुंह में नहीं लेते, डायरेक्ट हाथ में पानी लेके लेते हैं ना। शायद साफ हुआ या नहीं हुआ होगा मग, पता नहीं। और यहाँ गांव है तो हम बहुत साल से नहीं रह रहे, तो पानी का सेटिंग ऐसे होता है। हम पानी, ये देखिए पाइप है, मैं कपड़ा भी साफ कर ली हूँ, पाइप से पानी रखते हूँ। हाँ, पाइप जो गवर्नमेंट की तरफ से रहता है पानी, वो तो पानी कभी नहीं आता है। और ये है बाथरूम, उसमें पानी भी भरा जाता है। फ्रेंड्स देखिए मैं नहा के आ गई हूँ और आप लोग जानते हो क्या बोलूँ, mummy के बिना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है आज। मतलब कि क्या बोलूँ, जब कुछ भी हो Mummy के बिना घर का हालत ही कुछ अलग हो जाता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। लेकिन मैं क्या करूँ, मैं जा रही हूँ ब्रेकफास्ट करने और अभी चाय बनाऊंगी, रोटी खाऊंगी, क्योंकि mummy शाम तक आ ही जाएगी। लेकिन एक दिन के लिए तो गई है तभी, क्योंकि वहाँ भी भाई बहन रहते हैं, वो भी है, दूसरा घर है हमारा, तो वहाँ जाती है mummy, कभी कभी वहाँ भी जाती है। लेकिन वो तो आज गई अपने चेकअप के लिए, क्योंकि रूटीन चेकअप होता है ना, तो उसके लिए ही गई है mummy. <clears throat> तो आ ही जाएगी ना, क्या करे। तो जाऊंगी, उसके बाद लंच का प्रिपरेशन करूँ, क्योंकि ज़्यादा गर्मी है, जल्दी ख़त्म करना है। ठीक है, आप लोगों को मैं बताती हूँ आज मैं क्या बनाऊंगी, आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। ठीक है, इस दिन के 2:30 बज चुके हैं और देखिए मैं बर्तन साफ कर ली हूँ और यहाँ भी रखी हूँ, क्योंकि पानी थोड़ा निकल जाए उसके बाद मैं रखे रसोई घर में रखूँगी। और यहाँ इसको देखिए ये आ गई है और उसका डांस करने आ गई है और बिल्कुल पढ़ाई नहीं करने, इसके बहुत सारा मार भी खाई है आज। आज मतलब कि धुलाई ही धुलाई हुआ है उसका। देखिए फ्रेंड्स, वेदर कल भी ऐसा क्या था बारिश जैसा, लेकिन इतना मतलब कि बिल्कुल भी बारिश ही नहीं हो रहा है, खाली ऐसे कर देता है उसके बाद छोड़ देगा।
हाँ।
जैसे लग रहा है बारिश होगा। और देखिए मेरा कपड़ा सूखा ही नहीं, क्योंकि बहुत धूप हो रहा था तो कपड़ा नहीं सुखाई हूँ, अभी सुखाऊंगी। इसको हमेशा बीच में ही आना होता है, इसीलिए बहुत मतलब कि मार तो खाती है, क्या करे, बहुत ही बदमाशी करती है, पढ़ाई बिल्कुल नहीं करती, खाएगी पूरा, स्कूल अभी खुलेगी ना पूरा खाएगी। हते रहे तू ऐसे ही हते रहे, खाएगी तो उससे क्या होगा।
फ्रेंड्स देखिए मैं आप लोग को एक चीज़ दिखाने वाली हूँ। देखिए ये है बेबी पोटैटो, पूरा छोटे छोटे है देखिए। उसके बाद ये है उससे थोड़ा सा बड़ा। और आप लोगों ये सब लोकल है और आप बोरी में दिखाती हूँ, ये थोड़ा उससे बड़ा है। देखिए मैं हाथ में पकड़ी हूँ, थोड़ा बड़ा है उससे। और ये हमारा स्टोर रूम में है, बाहर भी एक स्टोर रूम है, लेकिन जो काम चल रहा है अभी तक काम ख़त्म नहीं हुआ है गांव का। तो देखिए यहाँ कैसे कचड़ा गिरा पड़ा है, यहाँ चप्पल स्टैंड है, चप्पल भी है, मतलब यहाँ सब सामान है। और ये देखिए ये स्विमिंग पूल है हमारा बेटे का, जो
तो बाहर जब होगा तो ये सब रखा जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी बज चुके हैं कितना, शाम के 6 बज चुके हैं और मैं थोड़ा जा रही हूँ फील्ड में टहलने के लिए। और हर दुख की बात क्या बताऊँ, mummy फ़ोन की थी क्योंकि mummy आज नहीं आएगी बोली कि मैं कल आऊँगी, आज नहीं आऊँगी बोला। क्या करें क्योंकि mummy का काम ही ख़त्म नहीं हुआ, जो मेडिकल का रिपोर्ट भी नहीं आया था, तो भाई भी रिपोर्ट लाने नहीं गया था, तो इसलिए mummy नहीं आई है आज, नहीं आएगी, सॉरी आज नहीं आएगी। आए मामा, mummy maa, हम लोग maa बोलते हैं, तो maa का लाएंगे। और इसीलिए मैं सोची थी कि maa शाम हो गया maa आ जाएंगी, ऐसे सोच रही थी, लेकिन नहीं आएंगी ना, तो थोड़ा ये लग रहा है। कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है, कल तो आ जाएंगे ना। <laughs> उनके बिना तो कुछ काम ही नहीं हो रहा है, इसीलिए क्या करें, mummy तो mummy होती है फ्रेंड्स। और क्या तो सबका फीलिंग शेयर करें तो अच्छा लगेगा, आप लोगों को कैसा लगता है। देखिए कितना अच्छा शाम को, ठीक है। और ये देखिए नज़ारा, हमारा घर के पास ही जंगल है, तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है व्यू। तो देखिए बहुत ही अच्छा लगता है, ऐसे नेचर में रहने का मज़ा ही कुछ अलग है। शाम हो गई है फ्रेंड्स, देखिए मैं देसी स्टाइल ग्लास में चाय, और ये देखिए इसको बोलते हैं हम चोड़ा मिक्सचर, ये इसको बोलते हैं मुर्गी। और यहाँ पर लक्सी खा चुकी है और बैठ के वो टीवी देख रही है। क्या कर रही हो पलक्षी, टीवी देख रही हो? और अब मैं खाऊंगी, तो आ जाइए फ्रेंड्स, मिलके खाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा, यम्मी लगेगा।